नमस्कार दोस्तों दोस्तों यदि आप भी फ्लिपकार्ट इस्तेमाल करते हैं और आपने flipkart pay later सर्विस को इनेबल कर रखा है, ठीक है, और आपके पास कुछ लिमिट है 2000 की, 1000 की या फिर 30,000 की, 25,000 की, ऐसी लिमिट है आपके पास flipkart pay later की नई नई। लेकिन दोस्तों जब आप खरीदारी करने जाते हैं तो वहाँ पर आपको वो flipkart pay later वाला जो पेमेंट सिस्टम है वर्क नहीं करता है और अनअवेलेबल शो करता है, मतलब आप उसके द्वारा खरीदारी नहीं कर पा रहे हैं, आपके पास लिमिट है फिर भी। दोस्तों इसको कैसे आप सोल्व करेंगे आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, बिल्कुल सौ परसेंट सोल्यूशन है। मैंने भी ऐसे दो अकाउंट अपना खुद का और एक अपने घर में किसी दूसरे सदस्य का भी ऐसे ही सोल्व किया है और बिल्कुल आपको मैं बताऊंगा। यदि आपको भी जानना है तो हम वीडियो के साथ शुरू से लेकर अंत तक बन रहेगा। तो दोस्तों मैं हूं सूर्यप्रकाश चौबे और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Choubey Ji Technical. दोस्तों चलिए आज की जो कमाल की वीडियो है शुरू करते हैं। सबसे पहली बात तो यहाँ पर देखिए मैं फ्लिपकार्ट ओपन कर लेता हूँ एंड यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ कि मेरे पास जो लिमिट है flipkart pay later की, यहाँ पे ऑलरेडी तीस तीस हज़ार की लिमिट है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास तीस हज़ार की ये लिमिट मौजूद है, जिसमें से चार हज़ार की पे लेटर की है और तीस हज़ार की मैं ई एम आई पे कुछ भी चीज़ ले सकता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए समस्या क्या आती है, जब आप किसी चीज़ को खरीदारी करने जाते हैं तो आपको खरीदारी करते वक्त क्या होता है कि जब आप आ, कोई भी चीज़ खरीदने खरीदने जाते हैं तो जहाँ पेमेंट वाला सिस्टम होता है ना, वहाँ पे आपको शो करता है अनअवेलेबल। जैसे मान लीजिए ये प्रोडक्ट है, इसको मैं बाय करना चाहता हूँ। और देखिए एक और चीज़ बताता रहा हूँ, यहाँ पर आपने देखा होगा कि आप सोच रहे होंगे कि फ्लिपकार्ट एजवर्ड ऐसे करके लिखा होता है, ऐसे प्रोडक्ट को ही flipkart pay later के माध्यम से खरीद सकते हैं। प्लस नीचे भी लिखा गया है कि आप अभी खरीदिए और पैसे अगले महीने आप दे दीजिएगा। ऐसे प्रोडक्ट ही आप flipkart pay later के माध्यम से खरीद सकते हैं। जिसके नीचे ऐसा लिखा नहीं आता है या फिर ऐसा लिखा नहीं आता है, उस प्रोडक्ट को आप flipkart pay later के माध्यम से खरीद नहीं सकते हैं। ऐसा एक सिस्टम है। लेकिन आप ऐसे प्रोडक्ट जिनके नीचे लिखा हुआ है उनको भी खरीदने की कोशिश करते हैं तो भी आप खरीद नहीं पाते हैं flipkart pay later के माध्यम से। तो क्या होता है, जैसे हम बाय now पे क्लिक करते हैं एंड बाय now पे क्लिक यहाँ पर कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं एंड जैसे हम पेमेंट करने आते हैं, पेमेंट करने आते ही यहाँ पर देखिए आप देख सकते हैं, पर देखिए मेरा जो यहाँ पर है पेमेंट सिस्टम है flipkart pay later, यहाँ पर बिल्कुल मैं इसका इस्तेमाल कर सकता हूँ। लेकिन क्योंकि मैंने इस चीज़ को सोल्व कर दिया, मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ क्योंकि उस वक्त तो मैंने वीडियो रिकॉर्ड किया नहीं, क्योंकि मैं उसको पहले सॉल्यूशन कर रहा था इसको कैसे सोल्व किया जाए, ठीक है। तो मैं स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ, ऐसा मुझे पहले शो कर रहा था अनअवेलेबल, यहाँ पे शो कर रहा था। देखिए यहाँ पे इसके पास में आप स्क्रीनशॉट में देख सकते हैं ऐसा शो कर रहा था। अब मैं खरीदारी नहीं कर पा रहा था, भले वो flipkart pay later वाला प्रोडक्ट है, मतलब उस पर नीचे लिखा हुआ क्या flipkart pay later के माध्यम से खरीदारी कर सकते हैं, बट फिर भी इसको हम खरीद नहीं कर नहीं खरीदारी कर पा रहे हैं, ऐसा लिखा हुआ है तो भी। इसका सोल्यूशन क्या है दोस्तों, देखिए सोल्यूशन क्या है, बहुत सिंपल है। आपको यहाँ पर अपने flipkart pay later के मतलब फ्लिपकार्ट अकाउंट के यहाँ पे अकाउंट पे क्लिक करना है। अपने इस ऐप के अंदर अकाउंट पे आएंगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा हेल्प सेंटर, इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे हेल्प सेंटर पे क्लिक करेंगे, हेल्प सेंटर पे क्लिक करने के बाद देखिए वेट कीजिए, यहाँ पर जब आप आएंगे ना तो आपको क्या करना है, आपको किससे रिलेटेड है, flipkart pay later से रिलेटेड प्रॉब्लम है। तो यहाँ पर देखिए आप I want help with other issues, इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे फिर यहाँ पे अपने आप आ जाएगा जैसे कि फ्लिपकार्ट प्लस, तो आपके कुछ में समझ नहीं आ रहा हो तो यहाँ पे अदर पे क्लिक कीजिए। अदर पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे वापस अदर पे क्लिक करना है एंड अदर पे जब क्लिक करेंगे तो वहाँ पे एक ऑप्शन नजर आएगा कॉन्टैक्ट अस। तो क्या होगा ना, इसके ऊपर क्लिक कीजिएगा। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पर पूछेगा कि कॉल मी बैक का ऑप्शन आएगा, तो आपको क्या करना है, call me back in seven minute, seven minute के अंदर आपको कॉल आना चाहिए। इसके ऊपर क्लिक कर देंगे तो कॉल आपके पास आ जाएगी। अब जब कॉल आएगी ना, मैं जो किया हूँ वही आपको बता रहा हूँ। अब कॉल आएगी, कॉल आते ही आपको सब कुछ बता देना है कि सर मेरा flipkart pay later के अंदर इतनी मतलब लिमिट है और मैं ऐसे प्रोडक्ट जिनके नीचे लिखा हुआ है कि आप flipkart pay later के माध्यम से खरीदारी कीजिए और अगले महीने पेमेंट कर दीजिएगा, ऐसा प्रोडक्ट जिसके नीचे लिखा हुआ है तो भी मैं जब पेमेंट करने जाता हूँ, उस प्रोडक्ट खरीदने खरीदने जाता हूँ तो वहाँ पे मुझे ऑप्शन देते हैं flipkart pay later के आगे अनअवेलेबल, मतलब उसके माध्यम से मैं खरीदारी नहीं कर पा रहा हूँ, इस प्रकार की समस्या आ रही है। तो देखिए आप कोई अकेले ऐसे नहीं है, आप जैसे इतना बताएंगे उनको समझ आ जाएगा कि हाँ कौन सी प्रॉब्लम है। उनको रोज़, उनका तो रोज़ का है ऐसी प्रॉब्लम सुनने का, तो ऐसा जब बताएंगे तो वो आपको बोलेंगे, हो सकता है ऐसा बोले कि आप 24 घंटे वेट कर लीजिए, ऐसा वैसा, मतलब कुछ ऐसे कस्टमर कस्टमर केयर वाले होते हैं जो सोल्व नहीं करते हैं, लेकिन आपको उनको ऐसे कहना है कि आप मेरी इस चीज़ को कंप्लेंट को दर्ज कीजिए। कंप्लेंट जब दर्ज होगी ना, क्या होगा ना कि फिर आपको flipkart pay later की जो एजेंट सिस्टम होंगे वो कॉल करेंगे, आपके पास कॉल करेंगे, आपसे जानकारी लेंगे। तो इस प्रकार चीज़ें आपको मैंने बताया, कस्टमर केयर को कॉल करके आपको सोल्व करवाना है, मतलब उनको अपनी प्रॉब्लम बतानी है और कंप्लेंट दर्ज करवानी है। और जब कंप्लेंट दर्ज करवा देंगे ना तो आपसे हो सकता है क्या क्या मांगा जाता है, देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए दोस्तों, आपको ईमेल के थ्रू भी आपसे संपर्क किया जाता है, जिसमें आपसे पूछा जाता है कि आप अपने, देखिए मैंने आपसे क्या होता है कि आपके फ्लिपकार्ट प्लेट अकाउंट का जो पेज है ना, अकाउंट पेज का स्क्रीनशॉट मांगा जाएगा, प्लस जो समस्या आ रही है मतलब वहाँ पेमेंट पेज का जहाँ फ्लिपकार्ट अनअवेलेबल शो कर रहा है उसका स्क्रीनशॉट मांगा जाता है। ठीक है, यहाँ पर देखिए आपको एक चीज़ का स्क्रीनशॉट मांगा जाएगा जिसका होगा अकाउंट। आप यहाँ पर जाइए, आप थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा, जैसे मैं यहाँ पर देखिए एडिट प्रोफाइल, इसके ऊपर क्लिक कीजिए। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे एंड क्लिक करने के बाद माई अकाउंट पेज आएगा, इसके अंदर आपका नाम लिखा हुआ नजर आएगा, mobile number, email ID, ये सब आएगा। यहाँ का स्क्रीनशॉट वो मांगते हैं तो वहाँ का स्क्रीनशॉट आपको दे देना है। तो यहाँ तक आपको मैं इतना बताना है, जितना आप एक बार उनको स्क्रीनशॉट भेज देंगे तो आपको हो सकता है 3 से 4 दिन में सारा प्रॉब्लम सोल्व हो जाए। यदि आपके flipkart pay later के, मतलब अभी आपके फ्लिपकार्ट अकाउंट के अंदर हेल्प सेंटर पे जब जाते हैं आप, और हेल्प सेंटर पर जाते ही आपको कॉन्टैक्ट अस का ऑप्शन आता है, बट ये वर्क नहीं करता है, टीम मतलब हो सकता है बिजी बताएगा, ऐसे कुछ ऐसे प्रॉब्लम आ रही है, तो आपको एक नंबर दे रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन के अंदर भी वो नंबर मिल जाएगा और आपको स्क्रीन पर भी नज़र नंबर आ रहा होगा। ये दोस्तों क्या flipkart pay later की जो सर्विस है ना, IDFC first bank जो है ना वो प्रोवाइड कराता है फ्लिपकार्ट के साथ मिलकर। तो आप डायरेक्ट IDFC first bank के कस्टमर केयर को कॉल करेंगे और अपनी समस्या बताएंगे तो आपकी समस्या को अगले 3 से 4 दिन में उनको ही प्रॉब्लम बताएंगे तो सही रहता है, उन वो डायरेक्ट वो सोल्व कर देंगे, बहुत बहुत जल्दी सोल्व होता है। मेरे भी ऐसे ही हुआ था। मतलब दोनों तरीका है, आपको वहाँ पे कॉन्टैक्ट के बाद ऑप्शन नहीं आ रहा हो तो आप डायरेक्ट इस नंबर पर कॉल कीजिए और अपनी प्रॉब्लम बताइए, आपकी प्रॉब्लम को सोल्व कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने आपको बता दिया है कैसे आप flipkart pay later के माध्यम से खरीदारी कर सकते हैं, प्लस आपका प्रॉब्लम आ रहा है अनअवेलेबल वाला तो उसे कैसे आप सोल्व भी कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको जानकारी और वीडियो कैसी लगी, आपको जानकारी और वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ में दूसरे दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। और दोस्तों आपको flipkart pay later से रिलेटेड कोई भी और क्वेश्चन मतलब क्वेरी हो या फिर कोई समस्या आ रही हो तो नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसके ऊपर वीडियो लाने की कोशिश करूंगा या फिर आपको मैं रिप्लाई कर दूंगा। तो दोस्तों आपको जानकारी वीडियो कैसी लगी, आपको जानकारी वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ में दूसरे दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि उनको इस बात की नॉलेज हो सके। तो दोस्तों मिलते हैं वीडियो में एक अच्छी और शानदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।